हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। मैं सुमिता, मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ टॉपिक वृद्धि एवं विकास, हमारा UGC NET paper two education. वृद्धि एवं विकास देखिए क्या है, इसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा भी होगा बहुत अच्छे से, और ये एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन हमारे एजुकेशन एग्ज़ाम में आते ही आते हैं। और अब फॉर्म भी आप लोगों ने पीजीटी एजुकेशन के डाल ही दिए होंगे, तो उसमें भी आपने देखा होगा सिलेबस में ये टॉपिक है। तो काफ़ी हद तक हमारे यूजी ने UGC NET education का पीजीटी एजुकेशन सिलेबस कुछ समथिंग समथिंग मिलता हुआ है और कुछ चेंज है। तो पहले हम ये वाला सिलेबस अपना पूरा कर लेते हैं, उसके बाद में हम पीजीटी के बारे में भी बात करेंगे। तो हमारा ये टॉपिक जो है कॉमन है और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, तो आज हम इसके बारे में बात करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। वृद्धि एवं विकास। बाल व्यवहार के अध्ययन में अभिवृद्धि और विकास का अध्ययन कितना अधिक महत्वपूर्ण है। यहाँ पर हमने दो शब्दों का प्रयोग किया है, क्या? वृद्धि और विकास। वृद्धि का तात्पर्य केवल आकार के बढ़ने से है, यानी कि जो हम जो बच्चा है, यानी कि जो व्यक्ति है, तो हमारी जब हाइट बढ़ती है, यानी कि आकार बढ़ता है, तो वह क्या होता है, हमारे वृद्धि होती है, है ना। तो यहाँ पर इसका अर्थ जो है बताया गया है केवल आकार के बढ़ने से है। जैसे आकार के बढ़ने में अथवा वृद्धि में केवल शरीर की लंबाई, चौड़ाई और बाहर की अभिवृद्धि ही नहीं आती, बल्कि उसमें शरीर के विभिन्न अंगों जैसे हाथ, पैर, सिर इत्यादि तथा आंतरिक अंगों जैसे हृदय, मस्तिष्क इत्यादि का बढ़ना भी शामिल होता है। इस वृद्धि को विभिन्न प्रकार की इकाइयों में मापा जा सकता है। कुल मिला के यहाँ पे कहने का मतलब यह है कि हमारे शरीर में अंदर और बाहरी रूप से, आंतरिक और बाहरी रूप से जिस प्रकार से वृद्धि होती है, उन इकाइयों को हम माप सकते हैं। जैसे ऊंचाई को गज 50 इंच में या फिर मीटर में, भार को ग्राम में, किलोग्राम में, मैट्रिक भारों में मापा जा सकता है। दूसरी ओर विकास, विकास क्या है? विकास जो है शरीर के विभिन्न अंगों के रूप और परस्पर संबंध में परिवर्तन से है। विकास से व्यवहार में परिपक्वता आती है। जैसे कि देखिए, जब कोई बच्चा वृद्धि यानी कि आकार वृद्धि उसकी होती है और वह बड़ा होता जाता है, उसी प्रकार से उसका विकास होता जाता है। और जैसे जैसे किसी व्यक्ति का विकास होता है तो उसके व्यवहार में एक परिपक्वता आती है। देखिए, जैसे कि बच्चा जो है बचपन में हम लोग जो थे चंचल थे, शैतान थे, शैतानी देते थे और बहुत सी ऐसी हरकतें करते थे जो हमारे घर वाले कहते थे पता नहीं कब बड़े होंगे। तो कब बड़े होंगे मतलब जब हम धीरे धीरे बड़े हो जाते हैं तो हमारा व्यवहार यानी कि वो आदतें जो हैं वो कम होती जाती हैं। क्यों कम होती जाती हैं? क्योंकि हमारा जो व्यवहार है उसे परिपक्वता आती रहती है, है ना। तो उसको कहते हैं कि विकास से व्यवहार में परिपक्वता आती है। जैसे चलने में शरीर के विभिन्न अंगों के समायोजन की आवश्यकता होती है। ये तभी संभव हो सकता है जब बालक वृद्धि और विकास की विशेष अवस्था पर पहुँच चुका हो। इस परिपक्वता के पूर्व कितना भी परिश्रम करने से बालक को चलना नहीं सिखाया जा सकता। कहने का तात्पर्य यहाँ पे यह है कि जब बच्चा छोटा होता है, बच्चा तभी चलता है जब उसका उस हिसाब से वृद्धि और विकास हो गया होता है। अगर हम चाहेंगे कि समय से पहले ही बच्चा बैठने लग जाए या कुछ ही महीनों में चलने लग जाए तो ऐसा नहीं होता है। वह तभी होता है जब बच्चा उस परिपक्वता तक पहुँच गया होता है, है ना। उससे पूर्व है वह काम नहीं हो सकता। तो इसी प्रकार से जो है बालक के शरीर के स्नायुतंत्र, मांसपेशियां पर्याप्त रूप में वृद्धि और विकास को प्राप्त हो चुकी होती हैं। बालक विभिन्न आयु में बैठना, खिसकना, चलना, वस्तुओं को उठाना आदि सीखता है। परिपक्वता का मतलब केवल शारीरिक वृद्धि और विकास से ऐसा नहीं है। परिपक्वता जो है मस्तिष्क की भी होती है। जन्म से लेकर व्यक्त आयु तक बालक के शरीर के विभिन्न अंग और मस्तिष्क के स्नेह को शो में बराबर वृद्धि और विकास होता रहता है, है ना। अब हम बात करते हैं वृद्धि की दशाएं। वृद्धि की दशाएं क्या है? हमारे सामने सबसे बड़ी समस्या उन दशाओं को देख लाना है जिनमें बालक की अधिकतम वृद्धि संभव हो सके। ये वृद्धि निम्नलिखित दशा पर निर्भर करती है। जैसे कि सबसे पहला है आपका आनुवांशिकता। आनुवंशिकता यानी कि बालक की वृद्धि में सबसे अधिक महत्वपूर्ण कारक अथवा दशा उसकी आनुवांशिकता है। उसी से ये निश्चित होता है कि वृद्धि को प्राप्त होने पर कोई कोश मानव प्राणी बनेगा अथवा पशु में कौन सा पशु बनेगा, मनुष्य बनेगा या उसकी लंबाई, चौड़ाई, आकार, नाक, नक्शा अपने माता पिता के समान होगा या अन्य किसी पूरब से यानी कि पूर्व लोगों से मिलते जुलते होंगे। आनुवांशिकता एक ऐसी दशा है जिसको सुधारने के लिए मनुष्य कोई विशेष प्रयास नहीं कर सकता। देखिए, आनुवांशिकता हमने पढ़ा होगा जो हमारे पूर्वजों में या फिर हमारे घर में भाई बहन, माता पिता किसी न किसी से किसी भी तरीके से गुण हमारे में परिवर्तन आता है आनुवांशिकता रूप से। देखिए, जो हमारे खानदान में जैसे कहते हैं ना चलता आ रहा है वैसा आनुवांशिक रूप से होता है।
दूसरा है हमारा भोजन। वृद्धावस्था और गर्भावस्था में जिन माता से ही अपना माता भोजन प्राप्त होता है, गर्भवती स्त्री को सब प्रकार से संतुलित और उपयुक्त भोजन देना आवश्यक है। संतुलित भोजन में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, चर्बी के अलावा विभिन्न प्रकार के विटामिनों, लवणों का होना भी आवश्यक है, क्योंकि इन सभी का बालक के संतुलित विकास में महत्वपूर्ण योगदान होता है। जन्म लेने के बाद मानव शिशु अपनी वृद्धि के लिए बाहर से भोजन प्राप्त करता है। मानव प्राणी में सबसे अधिक वृद्धि की आयु जो होती है वो किशोर अवस्था होती है। इस आयु में उसके भोजन की कोई विशेष तौर से ध्यान दिया जाना चाहिए। देखिए फिर नेक्स्ट टॉपिक है हमारा, एक मिनट में इसको बड़ा कर लेती हूँ। हम्म नेक्स्ट टॉपिक है हमारा अंतःस्रावी ग्रंथियाँ। बालक की शारीरिक और मानसिक वृद्धि में विभिन्न अंतःस्रावी भी ग्रंथियों से निकलने वाले न्यासर्गों का बड़ा महत्वपूर्ण योगदान होता है। देखिए ग्रंथि से अन्य ग्रंथियों की क्रिया का बाह्य ग्रंथि से, देखिए यहाँ पे हिंदी की थोड़ी सी टाइपिंग ना मुझसे थोड़ी सी गलत हो जाती है और उसमें जो मेरा पैड है ना उसमें सही से आता नहीं है और मैं फ़ोन से ही करती हूँ तो फ़ोन से ठीक से आ नहीं रहा, तो इसमें थोड़ी सी मिस्टेक हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है बाह्य ग्रंथि लिखी है, बाह्य ग्रंथि से अंत ग्रंथियों की क्रिया का नियमन होता है। थायराइड जैसे कि थायराइड या फिर गल ग्रंथि ऑक्सीजन के प्रयोग में सहायक होती है। शरीर में इसकी कमी होने पर मस्तिष्क की वृद्धि रुक जाती है और शरीर का आकार नहीं बढ़ पाता है। फोर्थ पॉइंट है आपका व्यायाम अथवा अभ्यास। बालक की वृद्धि में नाना प्रकार के खेलों और बयानों व्यायामों का बड़ा महत्व है। इससे जो शारीरिक क्रिया होती है उससे हृदय की धड़कन, रक्तचाप और स्वास्थ्य की भी में वृद्धि होती है, जिसके परिणाम स्वरूप शरीर के सभी कोचों में रक्त पहुंचता है। यहाँ पे कोचों नहीं है, कोशों में होगा। सभी कोशों में रक्त पहुंचता है और उनमें अभिवृद्धि की गति बढ़ जाती है। मांसपेशियों की अभिवृद्धि तो लगभग पूरी तरह अभ्यास और व्यायाम पर ही निर्भर होती है। इस पर समुचित विकास के लिए सभी बालकों को सभी आयु में किसी न किसी प्रकार का व्यायाम करना चाहिए। देखिए व्यायाम ऐसा होना चाहिए, व्यायाम जो शरीर की सभी मांसपेशियों पर जोर पड़े और कोई विशिष्ट मांसपेशी अत्यधिक थक भी ना जाए, है ना। हमें उतना ही व्यायाम करना चाहिए। तो खेल का शारीरिक विकास इतना अधिक प्रभाव पड़ता है कि उनके अभाव में कितना भी अच्छा भोजन अथवा देखभाल प्राप्त होने पर भी बालक को, किशोरों और युवकों का अच्छा शारीरिक विकास नहीं हो सकता। शिशु जो है गर्भावस्था में शारीरिक अंगों में क्रमिक विकास होता है। तो इसमें जन्म के पश्चात जो है आपका 414 और आपका 28 और 40 सप्ताह की आयु में नेत्र से हाथ और धड़ अंगुलियां हंसते हैं। 9 माह की आयु में टांगों पर पैरों की क्रियाएं होती हैं। एक बटा दो वर्ष की आयु में हलक की गति होती है, बोलना आरंभ होता है और 2 वर्ष की आयु में जो है औरतों पर हाथों का हाथों पर नियंत्रण होता है। तीन वर्ष की आयु में उसमें विचार की योग्यता आती है और पाँच वर्ष की आयु में सामाजिकता दिखाई पड़ती है। ठीक है, फिर है हमारा नेक्स्ट टॉपिक है विकास के जो है प्रमुख स्रोत। तो विकास के मुख्य सोपान क्या-क्या हैं? देखिए, मनुष्य जो है निरंतर विकसित होने वाले प्राणी है, जिसका ये विकास भिन्न भिन्न सोपानों से होकर गुजरता है। इंसानों से गुजरकर <clears throat> इन सामान्य आवेग आक्रामक गलतियां करने वाला बालक प्रौढ़ और सुविकसित वयस्क बनता है। मनुष्य के विकास को निम्नलिखित चार अवस्था में माना गया है। कौन कौन से हैं? देखिए, शैशवावस्था है, बालावस्था है, किशोर अवस्था है और आपका प्रौढ़ अवस्था है। तो बालक के विकास की उपयुक्त चार वस्तुओं को जो है रूसो ने निश्चित किया था। इसमें बालक के विकास की इन अवस्थाओं की आयु निर्धारित करते हुए बताया कि जन्म से छः वर्ष की आयु तक बाल अवस्था होती है, छः से बारह की आयु तक बाल अवस्था और किशोर अवस्था बारह से अठारह वर्ष और अठारह वर्ष की आयु से आगे जो है प्रौढ़ अवस्था मानी जाती है। समान रूप से आधुनिक शिक्षा मनोवैज्ञानिक ये मानते हैं कि बीस वर्ष की आयु तक व्यक्ति का सब प्रकार का विकास पूर्ण हो लेता है। तो उन्होंने कहा कि किशोर अवस्था से पहले यानी कि बारह वर्ष की आयु तक बालक मिथ्या परिपक्वता की दशा तक पहुंचता है। ठीक है, तो मिथ्या परिपक्वता की दशा यानी कि बाल अवस्था और किशोर अवस्था के बीच की जो दशा होती है, बारह वर्ष की आयु के बीच की जो दशा होती है वह मिथ्या परिपक्वता की ओर होती है। इसमें शायद शक और बाल अवस्था की पुनरावृत्ति किशोर अवस्था और प्रौढ़ावस्था में होती है। यहाँ पर मनोवैज्ञानिक कहते हैं कि बालक में विकास विशेषतः दो स्थितियों में होता है। एक तो बाल्यकाल में दो वर्ष की आयु में और दूसरा दस से बारह वर्ष की आयु में। बालक के विकास के उपयुक्त स्थानों पर शारीरिक विकास की दृष्टि से विचार किया जाना किया जाएगा। जहाँ पर ये ध्यान रखने की बात है कि सभी बालक विकास की उपयुक्त दशाओं से गुजरते हैं, परंतु सभी बालकों में विकास की उपयुक्त दशाएं एक ही आयु में नहीं आती हैं। देखिए, अलग-अलग आयु में अलग-अलग तरीके का बच्चे का विकास होता है, मानसिक विकास भी और आपका शारीरिक विकास भी। एक ही आयु में बच्चा परिपक्व नहीं होता है, हर आयु में होता है और हर आयु में अलग-अलग तरीके से होता है। साधारणतः जैसे कि लड़की ने लड़के की अपेक्षा प्रत्येक दशा में दो वर्ष ही आते हैं, फिर भी समान रूप से विभिन्न दशाओं में होने वाले शारीरिक विकास लगभग सभी बालकों में एक साथ दिखाई देता है। अब हम बात करते हैं विकास के कुछ महत्वपूर्ण पहलू कौन-कौन से होते हैं, है ना, मुख्य। तो इनको भी हम आ, कुछ भागों में बांटते हैं। देखिए, शारीरिक विकास है, मानसिक विकास, संवेगात्मक विकास, नैतिक और सौंदर्यात्मक विकास, सामाजिक विकास। व्यक्ति के शारीरिक विकास में उसकी ऊंचाई व नाक, आपका आंतरिक अंग, फेफड़े, हृदय, यौन संबंधी अंग इत्यादि शारीरिक विकास में आता है, ठीक है। मानसिक विकास में उसकी उसकी जो है बुद्धि है, विशेष योग्यताएं हैं, प्रवृत्तियां हैं, चिंतन है आदि, ये मानसिक विकास में आते हैं। संवेगात्मक विकास विभिन्न मूर्तियों शवों का क्रमिक विकास होकर स्थायी भाव और स्थायी भाव से चरित्र बनता है। नैतिक विकास में नैतिक चरित्र का विकास और संसाधनों के विकास में सौंदर्यात्मक सौंदर्यात्मक और बोध तथा कलात्मक प्रवृत्तियों का विकास सम्मिलित है। सामाजिक विकास में व्यक्ति अपने परिवार, समूह और समाज आदि के नियमों के अनुसार चलना और उनमें व्यवस्थापन करना सीखता है। शिक्षा मनोविज्ञान बालक, किशोर और वयस्क के विकास के सभी पहलुओं का अध्ययन करता है। मनुष्य का विकास लंब रूप में नहीं होता है, सीधा नहीं बढ़ता, बल्कि आपका वर्तुलाकार रूप में बढ़ता है, अर्थात बढ़ने में पीछे हटकर फिर आगे बढ़ता है। ये विकास क्षेत्र लंब उत्तर दोनों दिशाओं में बढ़ता है। अब विकास और शिक्षा क्या है? शिक्षा का लक्ष्य जो है सिख जाति का सर्वाधिक विकास है। शिक्षक को विकास के विभिन्न पहलुओं का ज्ञान होना चाहिए, जिससे कि ये ध्यान रख सके कि शिक्षार्थी का विकास जो है किसी पशु पहलुओं में पिछड़ तो नहीं रहा है। स्कूल का पाठ्यक्रम, अन्य कार्यक्रम भी ऐसे होने चाहिए जिससे कि शिक्षार्थी का विकास सभी पहलुओं में प्रगति कर सके। यहाँ पाठ्यक्रम से विकास नहीं कर सकता, वहाँ पाठ्यक्रम तर कार्यक्रमों का प्रबंध किया जाना चाहिए। परीक्षा लेते समय शिक्षार्थी के विकास के सभी पहलुओं की परीक्षा की जानी चाहिए, है ना। आधुनिक शिक्षा शास्त्र शिक्षार्थी के मनोविज्ञान पर आधारित है। शिक्षा का मनोविज्ञान जो है उसके विकास के सोपान के अनुरूप होता है। विशिष्ट विद्यार्थी के विकास के सोपान को जानने से शिक्षक उसका मनोविज्ञान जान सकता है, उसी के अनुसार कार्य प्रकृति के विद्यार्थी से आशाएं रख सकता है और अपनी शिक्षा प्रणाली को उसी के अनुसार ठहर सकता है। तो विकास के विभिन्न स्थानों पर लोगों के ज्ञान से शिक्षक शिक्षा की ओर शिक्षा मनोवैज्ञानिक और गत्यात्मक दृष्टिकोण बना सकता है। देखिए, ये था आज का टॉपिक और माफ़ी चाहती हूँ आप लोगों से, आज के वीडियो में लिखने में मुझसे काफ़ी मिस्टेक हुई है। इसको जब मैं अभी आपको रीड कर रही थी तब मैंने काफ़ी मिस्टेक देखी है टाइपिंग करने में। एक्चुअली में मोबाइल में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है टाइपिंग में, हिंदी की टाइपिंग में, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी आपसे। लेकिन मैंने आपको ये जो मैंने अपने आप खुद से जो भी इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट चीज़ें थी उन्हीं को इसमें पीडीएफ में आपको बताया है। तो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, comment बॉक्स में मुझे बताइएगा कि कैसा लगा, और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।